Hello everyone, today we will discuss about a very important topic named NEP 2020. NEP 2020 आज ऐसा कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम टीचिंग लाइन से जुड़े हो, mostly in teaching lines, but बहुत सारे एग्ज़ाम में NEP से क्वेश्चन आते ही है। तो आज हम उसके जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको डिस्कस करेंगे, but according to point wise. अगर हम समरी वाइज उसको पढ़े तो जस्ट वो एक कहानी की तरह लगेगा। तो चलिए चलते हैं NEP। NEP start करने से पहले सबसे पहले हम ये जानें कि as we all know that NEP 2020 में आया था। इससे पहले मैंने NEP से रिलेटेड एक शॉर्ट वीडियो दिया है, अगर वो नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ देखें, because उसमें चार पांच पॉइंट कुछ इतने इम्पोर्टेंट बताए गए हैं जो सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो NEP 2020 हमारा थर्ड एजुकेशन पॉलिसी है। कितने नंबर का एजुकेशन पॉलिसी है? Third education policy. Okay, इससे पहले हमारा जो फर्स्ट एजुकेशन पॉलिसी आया था वो 1968 में आया था। Next second education, first education policy कब आया था? 1968 में। नेक्स्ट सेकंड एजुकेशन पॉलिसी हमारा 1986 में आया था और NEP हमारा थर्ड एजुकेशन पॉलिसी है, जिसे किसने लाया था? अगर बोले किसने कमिटमेंट इसके लिए किया था, तो डॉक्टर के कस्तूरी रंगन ने NEP 2020 को लाया। अगर क्वेश्चन आ जाता है कि NEP 2020 के अध्यक्ष कौन है, तो उसमें हमें डॉक्टर के कस्तूरी रंगन को ही सेलेक्ट करना है। इसलिए इसका नाम डॉक्टर के कस्तूरी रंगन कमेटी रिपोर्ट भी बहुत जगह बोला जाता है। और कब लाया गया है इसे? थर्टी फर्स्ट मई 2019 को उन्होंने इसका पहला स्टेप रखा था, बट 2020 में जाके ये कंप्लीट हुआ। That's why we have to put the name NEP, national education policy 2020। About 2 crore out of school children will be brought back into mainstream under NEP 2020। जब नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आ गया, उसके बाद डॉक्टर के कस्तूरी रंगन ने इस फ्रेमवर्क को इस तरह डिज़ाइन किया है कि 2 करोड़ बच्चों को स्कूल में आने के लिए जस्ट बोलता है ना, इनवाइट किया गया है। मतलब इस पॉलिसी को इस तरह डिज़ाइन किया है कि 2 करोड़ बच्चे फिर से आके यहाँ एजुकेशन ले सकते हैं, उनकी एजुकेशन की स्ट्रीमनेस फिर से कंटिन्यूअस हो सकती है।
और इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर एक सबसे बड़ा बदलाव आया है जो हमें जानना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एमएचआरडी का नाम तो आपने सुना ही होगा। एमएचआरडी को नाम चेंज करके एजुकेशन मिनिस्ट्री रखा गया है। अब एमएचआरडी का नाम एमएचआरडी नहीं रहा, अब एमएचआरडी का नाम हमें एजुकेशन मिनिस्ट्री के नाम से वो जाना जाता है। So MHRD renamed as education ministry. Okay, अब हम चलते हैं कि इसको किस तरह कैटेगरी वाइज बांटा गया है। उसका कैटेगराइजेशन पहले अलग था, अब इसका कैटेगराइजेशन अलग है। पहले इसका कैटेगराइजेशन था टेन प्लस टू प्लस थ्री। पहले जितनी भी एजुकेशन पॉलिसी आई थी, टेन तक पढ़ाई करना है, देन दो साल इंटर में बिताना है और तीन साल में हमें ग्रेजुएशन फिनिश कर लेना है, इस तरह। लेकिन अब इस पैटर्न को बदल के हमारा हो गया है five plus three plus three plus two हो गया है। अब हम इसे किस तरह से पढ़ेंगे, चलिए आगे चलते हैं। एक्सक्यूज मी, जस्ट यहाँ टू नहीं, यहाँ five plus three plus three plus four हमारा न्यू पैटर्न आया है NEP 2020 के अंदर। अब हम देखेंगे फाइव के अंडर में क्या आता है, थ्री के अंडर में क्या, थ्री, देन फोर के अंदर। अब कैटेगराइज हम डिस्कस करेंगे। So just remember five plus three plus three plus four. Okay, तो जो न्यू फॉर्मेट आया है वो है five plus three plus three plus four. Five जो हमारा पॉइंट फाइव है उसमें थ्री टू एट ईयर्स के बच्चे आएंगे और उस स्टेज को हम फाउंडेशनल स्टेज बोलेंगे। क्वेश्चन यहाँ से भी बनते हैं कि फाइव में थ्री टू एट ईयर्स के बीच का गैप फाइव ईयर्स बन रहा है, उसमें कौन से स्टेज के बच्चे आते हैं। जो फर्स्ट स्टेप के बच्चे हैं हमारे उसे फाउंडेशनल स्टेज बोलेंगे। Then three, three means eight to eleven years के बच्चे जिसे हम प्रिपरेटरी स्टेज बोलेंगे। नेक्स्ट थ्री अगेन फाइव थ्री, अब इस थ्री की बात हो रही है इलेवन टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चे जिसे हम मिडिल स्टेज के नाम से जानेंगे। नेक्स्ट हमारे हैं फोर, फोर मीन्स फोर्टीन टू इलेवन ईयर्स के बच्चे जिसे सेकेंडरी स्टेज के नाम से जानेंगे। तो सबसे पहले हमारा foundational, then preparatory, then middle, then secondary. इसे हम इस तरह याद कर सकते हैं F P M S, foundational, preparatory, middle, then secondary. F P M S, foundational, preparatory, middle, second. ये तो हो गया फॉर्मेट की बात। अब NEP 2020 ने एक कैट नाम का टेस्ट भी लॉन्च किया है, सी ए टी कैट। बहुत एग्जाम्स में फुल फॉर्म्स भी पूछी जाती है एब्रीविएशंस की। ओके, तो कैट का फुल फॉर्म हमारा बनता है common aptitude test. That means उन्होंने इस फ्रेमवर्क में लिखा है कि हमें बच्चों से बीच-बीच में एक कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट लेते रहना चाहिए, जिसमें बच्चों को बर्डन देने की आवश्यकता नहीं है। जस्ट पढ़ाते पढ़ाते ही ड्यूरिंग स्कूल आवर्स ही हमें बच्चों से एक common aptitude test that means CAT लेते रहना चाहिए। Next important point, NCERT will develop a national curriculum and pedagogical framework for early childhood care and education. इसे ही शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है N C P F E C C E. इसका भी कभी फुल फॉर्म आप लोगों से पूछा जा सकता है। इसका फुल फॉर्म होता है national curricular and pedagogical framework for early childhood care and education for children up to the age of eight. Eight years के बच्चों के लिए एनसीईआरटी ने एक नई तरह की करिकुलम और फ्रेमवर्क तैयार की है ताकि बच्चों का केयर हो सके और केयर करते करते ही उसे हम एजुकेशन दे सके। Because up to eight years के बच्चे जस्ट एक फाउंडेशनल और प्रिपरेटरी के स्तर में होते हैं, उन्हें सिखाना हमें बहुत ही मुश्किल होता है। तो with care and right education हम उन्हें डेवलप कर सकते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट हमारा बनता है NEP 2020 के अंदर a new national assessment centre परख। जितने भी एब्रीविएशंस हैं वो अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, because ये रिसेंटली आया हुआ एजुकेशन पॉलिसी है और teachingexam में ये जितने भी एब्रीविएशंस हैं वो ज़रूर आने वाले हैं, that means आ सकते हैं। So a new national assessment centre परख, परख का फुल फॉर्म क्या है? Performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. So एक नया assessment centre will be set up as a standard setting board. हमारे एजुकेशन बोर्ड को और अधिक स्टैंडर्ड बनाने के लिए एक न्यू असेसमेंट सेंटर परख को स्टेबलाइज्ड किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है नो रिजिड सेपरेशन। ये भी मुद्दे वाली बात है कि अब कोई सेपरेशन नहीं होगा बिटवीन आर्ट्स एंड साइंस। पहले जब हम बोर्ड एग्ज़ाम दे के टेंथ पास करते थे तो एक सेपरेशन होता था, आपका जिस हिसाब से मार्क्स आता था या फिर अगर आपका मार्क्स अच्छे भी आए हो तो आपकी अपनी इच्छा होती थी कि मुझे आर्ट्स पढ़ना है, साइंस पढ़ना है या कॉमर्स पढ़ना है। बट अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी क्या कहता है, वो कहता है कि अब कोई सेपरेशन नहीं होगा, no rigid separation between arts and science, between curricular activities, between vocational and academic streams. सिर्फ आर्ट्स कॉमर्स साइंस इस स्ट्रीम को लेके ही नहीं, और करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी। That means अब सभी को सब पढ़ना होगा अगर इस तरह से किया गया है तो। वहाँ एक क्या बोले कंपलसरी पेपर, एक कंपलसरी कोर्स बनाया जाएगा, उसमें सभी को एडमिशन लेके उस कोर्स को पूरा करना होगा। वहाँ हमें सेलेक्ट करने की आवश्यकता नहीं होगी कि हमें आर्ट्स पढ़ना है, साइंस पढ़ना है। कॉलेज या इंस्टीट्यूट हमें खुद ब खुद इंटीग्रेटेड करेगा, इन्वॉल्व करेगा, हमारा नामांकन होगा, वो खुद हमें दे देगा कि हमें क्या पढ़ना है। और एकेडमिक स्ट्रीम्स, वोकेशनल स्ट्रीम्स जितने हैं उसमें अब कोई भी सेपरेशन नहीं होगा। Vocational integration from class six onward, और वो जो वोकेशनल इंटीग्रेशन है वो क्लास सिक्स तक आ जाएंगे। Next, teachers to be prepared for assessment reforms by 2023। 2023 में एक असेसमेंट रिफॉर्म्स दिया जाएगा, उस असेसमेंट रिफॉर्म्स के अंदर टीचर्स को भी तैयार किया जाएगा। अब बात ये उठती है कि अगर बच्चे में इतना सारा डेवलपमेंट होगा, चाइल्ड एजुकेशन में इतना सारा डेवलपमेंट होगा, इतने सारे बदलाव आएंगे, इंटीग्रेशन आएंगे, तो टीचर्स एजुकेशन में भी बहुत सारा बदलाव आएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। Every child will come out of school adept in at least one skill. NEP 2020 ने जो फ्रेमवर्क तैयार किया है, जो इसका पैटर्न तैयार किया है, उसमें कम से कम एक स्किल के साथ ऐसा नहीं हो सकता है एनईपी के कहने अनुसार कि हर एक बच्चे में कुछ ना कुछ स्किल ज़रूर होता है। तो एनईपी ने इस तरह अपना फ्रेमवर्क करिकुलम तैयार किया है कि एक स्किल के साथ बच्चे स्कूल से बाहर ज़रूर जाए। That means every child will come out of school adept in at least one skill. एक स्किल तो उनमें निखर के आए ताकि उस क्षेत्र में वो आगे बढ़ सके, नाम कमा सके, अपना कुछ कारोबार स्थापित कर सके। Next, common standards of learning in public and private schools. Public और प्राइवेट स्कूल्स जितने भी है उसमें एक कॉमन स्टैंडर्ड का लर्निंग हो, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो, एक कॉमन ऐसा करिकुलम बनाया जाए जिसे सभी बच्चे लोअर, एवरेज, हायर, जिसकी इंटेलिजेंस कुछ भी हो, एक कॉमन लर्निंग होना चाहिए, कॉमन स्टैंडर्ड का लर्निंग सभी पब्लिक और प्राइवेट स्कूल्स में। Because कुछ अगर हम आईसीएसई, सीबीएसई एक पर्टिकुलर बोर्ड को नहीं कहना है मेरा, किसी भी बोर्ड को लेके चले, कुछ कुछ करिकुलम इस तरह के हैं सिलेबस जिसे सिर्फ higher level, higher thinking level, higher intelligence जिन बच्चों में होती है सिर्फ वही अच्छी तरह से समझ पाते हैं। बाकी बच्चे तो उन्हें एक्सेप्ट करके, उन्हें छोड़ के किसी भी तरह सिलेबस और करिकुलम को पूरा करते हैं। तो वैसा नहीं होना चाहिए। ऐसा पैटर्न बनाइए, ऐसा लर्निंग का तरीका अपनाइए जिसमें एक कॉमन स्टैंडर्ड के साथ पढ़ाई हो जो, हो, हो सके। अब यहाँ तक तो हमने चाइल्ड एजुकेशन की बात की है, चाइल्ड एजुकेशन। अब हम पढ़ेंगे टीचर एजुकेशन की बात कि चाइल्ड एजुकेशन के साथ टीचर एजुकेशन में क्या बदलाव आएंगे, टीचर किस तरह के रिक्रूट किए जाएंगे NEP 2020 में। A new and comprehensive national curriculum framework for teacher education, NCFT का फुल फॉर्म होगा a new and comprehensive national, यहाँ से national curriculum framework for teacher education 2021 will be formulated by NCTE in consultation with NCERT। तो उनके लिए एक नई तरह की करिकुलम फ्रेमवर्क तैयार की जाएगी। किस तरह की, आगे देखते हैं। By 2030 the minimum degree qualification for teaching 2030 तक अकॉर्डिंग टू NEP 2020 उन्होंने कहा है कि 2030 तक टीचिंग के लिए, किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ाने के लिए हमें मिनिमम डिग्री क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, 4 इयर्स का इंटीग्रेटेड बीएड डिग्री, 4 साल का जो इंटीग्रेटेड बीएड डिग्री। अब इंटीग्रेटेड बीएड डिग्री में इन्होंने क्या किया है, पहले 2 इयर्स के बीएड डिग्री 4 सेमेस्टर्स होते थे, अब क्या किया है इन्होंने ग्रेजुएशन को और बीएड को मर्ज कर दिया है, जिसके अंदर उन्होंने 3 इयर्स ग्रेजुएशन और 1 इयर्स बीएड डिग्री को हम किसी भी तरह से हिसाब करें, हम ये बोल सकते हैं कि बीएड और ग्रेजुएशन को मिला के उन्होंने 4 इयर्स के इंटीग्रेटेड बीएड डिग्री को लॉन्च किया है। तो टीचिंग के लिए हमें बीएड और ग्रेजुएशन दोनों होना ज़रूरी है अकॉर्डिंग टू NEP 2020। अब एक न्यू टर्म उन्होंने अप्लाई किया है कि robust teacher recruitment and career path. इसके अंडर उन्होंने कहा है कि अब common national professional standard for teacher NPST will be developed by the National Council for Teacher Education by 2022।
In consultation with NCERT, NCERT के साथ SCERT, teachers and expert organisation from across level and regions. इसके अंडर उन्होंने कहा है कि एक नेशनल प्रोफेशन स्टैंडर्ड्स लेवल के टीचर्स को वो रिक्रूट करेंगे, किसके अंडर? एनसीईआरटी और एससीईआरटी के अंदर। बिकॉज दो टीचर होंगे वो रॉबस्ट स्टाइल्स के हिसाब से होंगे और रिक्रूटमेंट भी उसी तरह का होगा और उनका जो कैरियर पाथ बनेगा वो भी अकॉर्डिंग टू 2020 NEP के अकॉर्डिंग ही होगा। दैट मीन्स उनके भी teaching styles, teaching activities etcetera etcetera में बहुत तरह के डेवलपमेंट और new new materials, new new techniques की उत्पत्ति होगी और उसके हिसाब से जो पुराने ज़माने में का जो स्टाइल था, आके जस्ट बोर्ड के सामने आके बोर्ड पे लिख दिया, बच्चे पढ़ रहे हैं, नहीं, अभी भी कुछ बदलाव ऐसे आए हैं NEP से पहले भी कि एक प्रॉपर हमें लेसन प्लान तैयार करना होता है, तभी हम क्लास में एंट्री कर सकते हैं। लेसन प्लान तैयार करने के हमारे फ़ायदे क्या होते हैं कि हमें आके खड़ा होके सोचना नहीं पड़ता है कि अरे अब हमें करना क्या है, अब हम क्या करें, मैंने चैप्टर तो पढ़ा दिया, क्या करें, पहले क्वेश्चन आंसर लिखाए कि पहले हार्ड वर्ड लिखाए, पहले मीनिंग्स लिखाए कि पहले फिल इन द ब्लैंक्स कराए। अब वो ज़माना नहीं रहा, हमें घर से ही लेसन प्लान प्रिपेयर करके आना होता है बिकॉज हमने पिछली कक्षा में क्या किया था, इसके प्रीवियस क्लास में, अब हमें क्या करना है ड्यूरिंग क्लास में, फिर कल हम क्या करेंगे, सब कुछ का समावेश होता है लेसन प्लान के अंदर। हमने एक एक मिनट जो हम 40 मिनट्स का जो क्लास लेते हैं ड्यूरिंग स्कूल क्लासेस में, कि हम 40 मिनट्स में क्या करेंगे, वहाँ एक एक सेकंड एक एक मिनट का सब कुछ उसमें समावेश होता है कि हम पहले पढ़ेंगे, रीडिंग करेंगे, देन स्टूडेंट्स को रीडिंग करवाएंगे, फिर हम समझाएंगे, फिर क्वेश्चन मिलन, सब कुछ तैयार होता है और वो हमें जाके प्रिंसिपल को दिखाना पड़ता है, उनका एक प्रॉपर साइन होता है। तो उस लेसन प्लान को और भी अच्छे तरह से बेहतरी करने के लिए NEP ने इतने तरह के फ्रेमवर्क, करिकुलम, इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जारी किया है। होप सो उन्होंने जो इतनी मेहनत लगाई है 2030 में तक, इतने जो डिमांड किए हैं, इतनी आशाएं रखी है, वो पूरा हो। तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट को। उन्होंने टीचर्स एजुकेशन के अंतर्गत और एक न्यू टर्म को इंक्लूड किया है CPD, that means continuous professional development, जो 50 आवर्स का रखा है उसमें उन्होंने कहा है कि जितने भी टीचर्स अब आएंगे वो डायरेक्ट एक रिटन एग्ज़ाम या फिर इंटरव्यू के दौरान अगर आ जाएंगे या फिर आने के बाद उन्हें एक ऑनलाइन और ऑफलाइन ट्रेनिंग ज़रूर दिया जाना चाहिए। Because बहुत सारे एपिडेमिक के टाइम हमें क्या होता है कि बच्चों को हमें ऑनलाइन पढ़ाना होता है और बहुत सारे टीचर्स को उनकी नॉलेज ना होने की वजह से टीचर्स, स्टूडेंट्स और पूरे टीम को बहुत सारी परेशानियां झेलनी होती है। इसलिए पहले ही टीचर्स को रिक्रूट करने के टाइम पर ही ट्रेन कर दिया जाए, because अचानक से कुछ हो जाने में वो टीचर्स क्लास को संभाल सके और कोई समस्या ना पैदा हो जाए उस समय। इसलिए NEP ने बहुत सारे मुद्दे को के ऊपर सोच विचार करके इस करिकुलम, इस फ्रेमवर्क, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इस इतने बड़े पॉलिसी को डेवलप किया है। तो आज हमने सीखा बहुत सारे इंपॉर्टेंट बातें NEP 2020 के लिए। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहे englishvidyawithpayal.